चलो बच्चों, तो आज हम लोग STATISTICS में सेकंड पार्ट का फर्स्ट चैप्टर कंटिन्यू करें, जिसका नाम है PROBABILITY। देखो, इस चैप्टर में हम लोग जो PROBABILITY के सम्स देख रहे थे कि जिनमें EXERCISE 1.2 के क्वेश्चंस हम लोग कंटिन्यू कर रहे थे, बराबर। EXERCISE 1.2 के जिसमें प्रॉपर PROBABILITY हम लोग फाइंड कर रहे थे, है कि नहीं। और उसमें PROBABILITY फाइंड करने के लिए आगे आज क्वेश्चन नंबर 16 हमें देखना है। क्वेश्चन नंबर 16 के जिनमें आगे हमने सब मेथड देखी थी एक एक करके डिटेल में, आज क्वेश्चन नंबर 16 देखें तो आपकी TEXTBOOK साथ में रखो, EXERCISE 1.2 क्वेश्चन नंबर 16। देखो उसमें क्या दिया हुआ है, लिखा हुआ है कि 3 bulb are defective in a box of 10 bulb. 10 bulb में से 3 बल्ब डिफेक्टिव हैं, खराब है। 2 bulb are randomly selected from this box कि this bulb are fixed in 2 bulb holder installed in a room. Find the probability that the room will be lighted after starting the electricity supply. ठीक है, यहाँ कंडीशन क्या दी गई है समझना ध्यान से कि एक रूम में, जस्ट इमेजिन कि भाई एक रूम में जो है वो 2 बल्ब होल्डर लगाए हुए हैं, बराबर, 2 बल्ब के होल्डर्स हैं कि जहाँ पर हमारे पास 10 बल्ब हैं, उस 10 बल्ब में से 3 डिफेक्टिव हैं, मतलब 7 नॉन डिफेक्टिव हैं, 7 जो बरोबर चल रहे हैं और 3 जो नहीं चल रहे हैं। अब कौन से नहीं चल रहे हैं हमें पता नहीं है, 10 बल्ब सामने पड़े हैं और उन 10 में से कोई भी 2 बल्ब उठाकर इस होल्डर में लगाने हैं। 10 में से कोई भी 2 बल्ब उठाने हैं और वो होल्डर में लगाने हैं और वो रूम में लाइट हो जानी चाहिए, इसकी PROBABILITY हमें फाइंड करनी है। रूम में लाइट हो जानी चाहिए। रूम में लाइट कब होगी कि इन दोनों बल्ब में से कम से कम एक बल्ब में वो सही, एक होल्डर में सही बल्ब लगे तो ना, बराबर ना। रूम में लाइट कब होगी कि जब दोनों होल्डर में से कोई एक होल्डर में भी सही बल्ब लग गया तो लाइट हो जाएगी। अगर दोनों में ये ख़राब वाले लग गए, मुझे उठाने तो दो ही हैं, कोई भी दो आ सकते हैं, लेकिन अगर दोनों में ख़राब वाले लग गए तो लाइट जलेगी नहीं जलेगी। अगर दोनों में से कोई एक में भी सही लग गया तो लाइट जल जाएगी, रूम में लाइट तो होगी ना। अगर दोनों में सही लग गए तो तो अच्छी बात है, पूरी लाइट हो जाएगी, बराबर। तो इसके रिलेटेड हमें PROBABILITY फाइंड करनी है कि 10 बल्ब हैं, 10 में से 2 सिलेक्ट करने हैं और वो बल्ब यहाँ रूम में लगाने हैं।
तो देखो यहाँ पर भी 10 में से 2 सिलेक्ट करने हैं, मतलब इसमें रूल कौन सा लगेगा, सिलेक्शन का। कल हमने देखा था ना सिलेक्शन का सी जो हम लोग फाइंड कर रहे थे, उसके रिलेटेड लिखेंगे हम लोग, बराबर। तो सबसे पहले तो सैंपल स्पेस लिखें, उसका सैंपल स्पेस हम लोग क्लियर करें कि 10 में से 2 बल्ब हमें सिलेक्ट करने हैं। तो सैंपल स्पेस कैसे बनेगा, यहाँ पर देखो ये क्वेश्चन नंबर 16 लिखे हम लोग कि 16 में यहाँ पर sample space U equal to होगा selection of, selection of 2 bulb out of, out of 10। 10 में से 2 बल्ब सिलेक्ट करने हैं और उस 10 में से भी ब्रैकेट में चाहिए तो लिख सकते हैं कि उसमें से 3 डिफेक्टिव हैं एंड 7 नॉन डिफेक्टिव हैं। ये भले ब्रैकेट में लिख सकते हैं ना कि 10 में से 3 डिफेक्टिव हैं और 7 नॉन डिफेक्टिव हैं, उसमें से 2 बल्ब सिलेक्ट करने हैं। मतलब कि उसका सैंपल स्पेस होगा जो हम लोग एन लिखते हैं ना, n equal to, n equal to होगा टेन सी टू, 10 में से 2 सिलेक्ट करना, टेन सी टू। तो टेन सी टू का मतलब उसका answer कैसे लिखते हैं कि टेन सी टू मतलब टेन मल्टीप्लाई नाइन, टेन को 2 डिजिट तक मल्टीप्लाई और डिवाइड में, डिवाइड में 2 को मल्टीप्लाई, 2 मल्टीप्लाई 1, जिसका answer आएगा कि टेन नाइन सा नाइन्टी, नाइन्टी डिवाइड बाय टू तो 45। answer कितना हो जाएगा उसका 45। मतलब सैंपल स्पेस हमें 45 मिला। अब इवेंट ढूंढना है ना, बराबर ना। अब इवेंट ढूंढना है तो जो इवेंट ए लिखे ना, तो इवेंट में खाली इतना लिखा हुआ है the room will be lighted. ऐसा सिलेक्ट करना है, ऐसे 2 बल्ब उठाने हैं कि रूम में लाइट हो जानी चाहिए, भले थोड़ी लाइट हो जानी चाहिए। और वो लाइट कब होगी पता है? लाइट तब होगी कि या तो भले एक में सही बल्ब हो या तो दोनों में सही बल्ब हो, लाइट तभी होगी ना, बराबर। या तो एक में, दोनों में खराब बल्ब हो तो लाइट होगी नहीं होगी। या तो एक में सही बल्ब होना चाहिए या तो दोनों में सही बल्ब होने चाहिए, बराबर। एक में नॉन डिफेक्टिव या तो दोनों में नॉन डिफेक्टिव, ऐसी कंडीशन होनी चाहिए ना। मतलब उसमें कैसे सिलेक्शन होगा पता है, एक में या दोनों में, मतलब और होगा इसमें, और होगा इसमें, ठीक है। देखो इसको लिखेंगे ऐसे कि ऐसा होगा, कंडीशन ऐसे होगी इवेंट ए में कि जब हम लोग 2 बल्ब सिलेक्ट कर रहे हैं ना, तो वो 2 बल्ब में से कि अगर एक सपोज नॉन डिफेक्टिव हो, एक नॉन डिफेक्टिव और एक डिफेक्टिव, एक नॉन डिफेक्टिव एंड एक डिफेक्टिव, और या फिर, या फिर बोथ नॉन डिफेक्टिव, बराबर, या तो फिर दोनों नॉन डिफेक्टिव होने चाहिए। समझ आ रही है कंडीशन? यहाँ कंडीशन हमें ये बताएगी कि हमें जो दो बल्ब सिलेक्ट करने हैं, भाई रूम में लाइट हो जानी चाहिए, तो उसके लिए दो में से कोई भी एक तो समझो नॉन डिफेक्टिव होना चाहिए ना। या तो ऐसा होगा कि एक नॉन डिफेक्टिव होगा या तो दोनों नॉन डिफेक्टिव होंगे। अगर दोनों नॉन डिफेक्टिव होंगे, बोथ नॉन डिफेक्टिव, वो बात ठीक है, लेकिन अगर एक नॉन डिफेक्टिव होगा तो बाकी का एक डिफेक्टिव तो होगा ही ना। दो सिलेक्ट करने तो उसमें से अगर एक नॉन डिफेक्टिव तो एक डिफेक्टिव, ये भी हो सकता है। या तो फिर और, या तो दोनों नॉन डिफेक्टिव हो सकते हैं। दोनों डिफेक्टिव तो लेना ही नहीं है, क्योंकि इवेंट में दिया हुआ है रूम में लाइट होनी चाहिए, तो दोनों अगर डिफेक्टिव सिलेक्ट करेंगे तो रूम में लाइट होगी नहीं, वो तो गिनेंगे ही नहीं हम लोग। समझ आ रही है बात? तो कंडीशन ऐसे गिनेंगे कि डिफेक्टिव, एक नॉन डिफेक्टिव, एक डिफेक्टिव, या तो दोनों नॉन डिफेक्टिव। और ये और है, और मतलब क्या कहलाता है पता है? प्लस। हमने पहले बताया था एंड हो मतलब मल्टीप्लाई करते हैं, और हो मतलब प्लस करते हैं उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर इसको लिखेंगे ऐसे, देखो आप नंबर वाइज लिखें, ये तो सेंटेंस में लिखा कि दो बल्ब में से अगर पहले ब्रैकेट में लिखे ना, ब्रैकेट में ही लिखते हैं फिलहाल, कि एक नॉन डिफेक्टिव एंड, बीच में एंड आ जाएगा इसमें कि एंड एक डिफेक्टिव। तो अगर एक नॉन डिफेक्टिव तो नॉन डिफेक्टिव कितने हैं? सेवन। सेवन में से एक लेना है, एक नॉन डिफेक्टिव मतलब सेवन सी वन, यहाँ एंड, एंड मतलब मल्टीप्लाई, और एक डिफेक्टिव, एक डिफेक्टिव तो डिफेक्टिव कितने हैं? तीन, तो एक उस तीन में से वन, थ्री सी वन, बराबर। एक नॉन डिफेक्टिव एक डिफेक्टिव, तो नॉन डिफेक्टिव के लिए सेवन सी वन, डिफेक्टिव के लिए थ्री सी वन, और, और मतलब प्लस, बीच में प्लस, फिर दूसरे ब्रैकेट में लिखेंगे कि बोथ नॉन डिफेक्टिव, दोनों नॉन डिफेक्टिव होने चाहिए। अगर दोनों नॉन डिफेक्टिव मतलब उसमें लिखेंगे सेवन सी टू, ऐसे लिखेंगे ना कि सात में से दो ही सिलेक्ट करना है। समझ आई बात? ये दोनों हुआ ना। अब इनका कैलकुलेशन करेंगे, अब इसको आगे लिखेंगे तो ऐसे लिखें, देखो कि पहले ब्रैकेट में तो सेवन सी वन वो सेवन ही होता है, और मल्टीप्लाई थ्री सी वन वो थ्री होगा, प्लस यहाँ पे सेवन सी टू, तो सेवन सी टू को ऐसे लिखते हैं कि सेवन मल्टीप्लाई सिक्स, सेवन को दो डिजिट मल्टीप्लाई और नीचे टू मल्टीप्लाई वन, टू को मल्टीप्लाई, ऐसे ना। जो इनके कैलकुलेशन होगा कि सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन प्लस यहाँ पर सेवन सिक्स, तो सेवन सिक्स ज़ा forty two, forty two divide by two तो वो भी twenty one, and twenty one and twenty one तो वो answer मिलेगा फोर्टी टू। ये फोर्टी टू हमारा क्या कहलाया? एम कहलाया, एम जो पॉसिबल आउटकम हम लोग कहते हैं वो।
मतलब जो पहला इवेंट पूछा हुआ था कि भाई रूम में लाइट हो जानी चाहिए, तो रूम में लाइट ये दोनों कंडीशन में हो सकती है ना, कि एक नॉन डिफेक्टिव एक डिफेक्टिव हो तो भी लाइट होगी, और दोनों नॉन डिफेक्टिव हो तो भी लाइट होगी। तो उसका ये answer मिला ना, ये एम मिल गया 42, और ये एम मिला तो इस पर से हम लोग ढूंढ सकते हैं PROBABILITY. तो अब PROBABILITY ढूंढ सकते हैं ना, मैं यहाँ पे ही लिखूं, ये अलग से लिख रहा हूँ कि अब अगर PROBABILITY ढूंढें जिसे कहेंगे पी ए, तो PROBABILITY की फार्मूला क्या, एम अपॉन एन। PROBABILITY की यही फार्मूला एम अपॉन एन, तो एम पे कितना लिखेंगे 42 अपॉन एन, तो एन पे कितना लिखा जाएगा 45, 42 अपॉन 45, तो 42 एंड 45 दोनों कट होंगे किससे, 3 3 से, 3 3 से दोनों कट होंगे। ये कट होगा 3 14 ज़ा और ये कट होगा 3 15 ज़ा, ये हमारा answer. तो भाई रूम में लाइट होनी चाहिए उसकी PROBABILITY, तो उसकी PROBABILITY कितनी आएगी 14 अपॉन 15, बरोबर। आ रही है बात समझ में, क्लियर हुआ ना ये सम कैसे करना है? ध्यान देना, PROBABILITY के क्वेश्चन सब लॉजिकली करने हैं, हर एक सम में, भले इसमें टाइम लग रहा है लेकिन हर एक सम अच्छी तरह से माइंड में बिठाना है इसमें। ओके, तो अब जैसे 16 वाला किया, अब उससे आगे देखें अब हम लोग 17 का क्वेश्चन, ठीक है ना, इसे अच्छी तरह से लिखो, तो फिर इसे रफ करके अब 17 वाला क्वेश्चन देखें। ओके, अब देखो कि EXERCISE 1.2 में क्वेश्चन नंबर 17 अब देखें, लेकिन अब जो क्वेश्चन नंबर 17 18 है ना, वो देखने से पहले हम लोग कुछ PROBABILITY की फार्मूलाज देखें। अब देखो 16 तक जो हमने सम्स किए ना, वो सीधे लॉजिकली क्वेश्चंस थे, बराबर, कि लॉजिक ढूंढो, सैंपल स्पेस, इवेंट, फिर PROBABILITY फाइंड करो, बराबर। लेकिन PROBABILITY में कुछ पर्टिकुलर आइडेंटिटीज़ भी आती है। आइडेंटिटीज़ मतलब समझो कुछ फार्मूलाज भी आती है, तो वो फार्मूलाज देखें। आपके आखिरी के जो 17 18 दो क्वेश्चन दिए हुए हैं इस एक्सरसाइज में, तो वो ये फार्मूला बेसिस पर हैं, जो मैंने आपको पहले भी बोला था, जैसे फार्मूलाज आएगी मैं बीच में नोट भी करवाऊंगा। तो सबसे पहले ये PROBABILITY की जो बेसिक फार्मूलाज हैं वो फार्मूलाज एक पेज पर अच्छी तरह से नोट कर लो, क्योंकि आपके सम्स वो इनके रिलेटेड होंगे। कि जैसे कि सबसे पहली formula P A union B, PROBABILITY of A union B, तो उसकी फार्मूला आती है P A plus P B minus P A intersection B, P A plus P B minus P A intersection B, ये फार्मूला है डायरेक्टली। फिर जैसे P A dash, A dash ढूंढना हो तो उसकी फार्मूला आती है 1 माइनस पी ए, बराबर ना। 1 माइनस पी ए, ए डैश अगर फाइंड करना हो, या अगर P A dash intersection B dash find करना हो, A dash intersection B dash ये ढूंढना हो तो उसको, उसका दूसरा नाम या उसको दूसरा ये भी कह सकते हैं कि P A union B whole dash. P A dash intersection B dash जिसको कहा जाता है P A union B whole dash. और जिन दोनों में एग्जाम में दो भी दिया हुआ हो, दोनों में से दो जो भी आपको पूछे उसके लिए फार्मूला आती है 1 माइनस पी ए यूनियन बी, बराबर ना। A dash intersection B dash ढूंढना हो तो फार्मूला आती है 1 माइनस पी ए यूनियन बी, और इसके लिए भी वैसे इसमें कि P A U A dash union B dash, A dash union B dash, तो उसकी या उसको दूसरा नाम कहते हैं कि P A intersection B whole dash, तो उसके लिए फार्मूला आती है 1 माइनस पी ए इंटरसेक्शन बी। देखो ये फार्मूला जब आप बुक में लिखोगे ना तो माइंड में क्लियर होगी, ऐसे देखने से नहीं। ये एक चीज़ क्लियर करना, जब तक लिखोगे नहीं तब तक ये फार्मूलाज क्लियर नहीं होगी आपके माइंड में कि भाई देखो कहाँ यूनियन, तो कौन से यूनियन में फार्मूला इंटरसेक्शन की आती है, ये जब लिखोगे तो ही माइंड में क्लियर होगा। फिर जैसे डिफरेंस की फार्मूला ए डिफरेंस बी, बराबर ना, माइनस कहते हैं ना या डिफरेंस कहते हैं, जो आगे हमने सीखा था कि ए डिफरेंस बी या उसका दूसरा नाम कहते हैं A intersection B dash, difference B का है ना तो ए इंटरसेक्शन बी डैश, तो उसकी फार्मूला आती है P A minus P A intersection B. A difference B है ना तो P A minus P A intersection B, और अगर बी डिफरेंस ए हो तो उसको दूसरा कहते हैं ए डैश इंटरसेक्शन बी, तो P difference B difference A की फार्मूला आती है P B minus P A intersection B. तो ये पर्टिकुलर फार्मूलाज हैं और इन फार्मूलाज पर से अब हमें सम करना है। और सिर्फ इसमें ही नहीं, आगे भी एमसीक्यूज में, 1 मार्क में, एग्जाम में भी इस फार्मूला के रिलेटेड सम्स आएंगे, दूसरी एक्सरसाइज में भी आएंगे यही फार्मूला से। तो ये फार्मूला अच्छी तरह से याद रखना। अब अब देखो कि अब जैसे क्वेश्चन नंबर 17 में दिया हुआ है ना, आपकी TEXTBOOK में लिखा हुआ है कि for two events A and B in a sample space of random experiment P A equal to 0.6, मैंने लिखा ही है, डायरेक्टली दिया हुआ है आपको P A 0.6, P B 0.5 and P A intersection B 0.15, ये तीनों दिए हुए हैं और उस पर से नीचे 5 क्वेश्चन लिखे हुए हैं, वो पांचों फाइंड करने हैं, बराबर ना। जैसे कि सबसे पहला लिखा हुआ है पी ए डैश ढूंढो, फर्स्ट लिखा हुआ है पी ए डैश, तो ए डैश की फार्मूला क्या आती है, ए डैश की फार्मूला आती है 1 minus P A, 1 minus P A, तो पी ए दिया हुआ है ना आपको, बराबर ना। अब सीधी फार्मूला ही रखनी है, अब कोई लॉजिक नहीं, अब सीधी आइडेंटिटी, सीधी फार्मूलाज कि जैसे पहला यहाँ पर नंबर वन ढूंढे कि पी ए डैश ढूंढना है, तो P A dash equal to one minus P A, बराबर। तो वन माइनस पी ए, तो ए की वैल्यू zero point six, one minus zero point six मतलब कितना हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर। ए डैश का answer, पहला answer मिल गया ना ज़ीरो पॉइंट फोर, सीधी फार्मूला। फिर दूसरा पूछा हुआ है पी बी माइनस ए, है ना, पी बी माइनस ए, तो ये बी माइनस ए डिफरेंस, तो उसकी फार्मूला आती है P B minus P A intersection B. तो देखो पी बी भी दिया हुआ है आपको और ए इंटरसेक्शन बी भी दिया हुआ है आपको, तो वो ढूंढे अब, बराबर। जैसे सेकंड में पूछा हुआ है कि पी बी माइनस ए, ठीक है ना, डिफरेंस इवेंट, तो बी माइनस ए की फार्मूला आती है उसमें कि P B minus P A intersection B, P B minus P A intersection B, तो उसमें पी बी, तो पी बी की वैल्यू है zero point five minus P A intersection B, तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू है ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन, तो zero point five minus zero point fifteen, तो answer मिल जाता है ज़ीरो पॉइंट थर्टी फाइव। ये सेकंड का answer, बराबर, सीधा फार्मूला रख के ये भी मिल गया ना। फिर तीसरा, कि तीसरा क्या फाइंड करना है, P A dash A intersection B dash, A intersection B dash, तो देखो ये है P A intersection B dash, ये ढूंढना है। तो आपको ए डिफरेंस भी डायरेक्टली नहीं दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, मैंने आपको पहले ही बताया, ये दोनों में से कुछ भी पूछे फार्मूला ये लगेगी, सब में इन दोनों में से कुछ भी पूछे फार्मूलाज ये लगेगी, बराबर। तो ये ध्यान रखना। अब हमें क्या फाइंड करना है, तो अब हमें ढूंढना है P A intersection B dash. तो ए इंटरसेक्शन बी डैश में फार्मूला क्या, फार्मूला ये आती है कि P A minus P A intersection B, ये फार्मूला ना कि जिसमें पी ए, पी ए की वैल्यू है zero point six, zero point six minus A intersection B, तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट फिफ्टीन, बराबर। तो zero point six minus zero point fifteen कितना हो जाएगा, ज़ीरो पॉइंट फोर्टी फाइव, बराबर। ये तीसरे का answer भी, ठीक है ना। इसमें कोई लॉजिक नहीं लगाना है ना, जैसे इससे पहले वाला वो बल्ब वाला किया था, पूरा लॉजिक लगा के करना पड़ता था, इसमें लॉजिक नहीं, इसमें फार्मूलाज याद रखो, बराबर। फिर जैसे फोर्थ फाइंड करना है, उसमें पूछा हुआ है P A dash intersection B dash, fourth में पूछा हुआ है A dash intersection B dash, ये तो अगर A dash intersection B dash तो उसकी फार्मूला आती है ये, ठीक है। इन दोनों में से जो भी पूछे उसकी फार्मूला ये कि one minus P A union B, तो one minus P A union B, तो अब यहाँ ए यूनियन बी तो दिया ही नहीं हुआ है, तो मतलब यहाँ पर अगर A dash intersection B dash ढूंढना है तो उस फार्मूला के लिए पहले ए यूनियन बी ढूंढना पड़ेगा हमें, बराबर ना। ए यूनियन बी, और ए यूनियन बी कैसे ढूंढेंगे, तो वो ये फार्मूला से ढूंढेंगे। तो पहले ए यूनियन बी ढूंढें, फिर ये फोर्थ वाला ढूंढे ना, A dash intersection B dash, तो पहले वो फाइंड कर लें कि अगर पहले ए यूनियन बी फाइंड करते हैं, ए यूनियन बी, तो उसकी फार्मूला आती है P A plus P B minus P A intersection B, okay. तो जिसमें ये पी ए, तो पी ए दिया हुआ है 0.6 plus P B 0.5, P B 0.5 minus P A intersection B 0.15, जो तीनों का प्लस करें ना तो 0.6 एंड 0.5 तो 1.1, 1.1 एंड 0.15 तो बचेगा 0.95। ए यूनियन बी ये मिलेगा 0.95। तो अब उस पर से ढूंढेंगे जो नंबर 4 हमें फाइंड करना है कि P A dash intersection B dash, fourth में ये फाइंड करना है ना, A dash intersection B dash, तो उसकी फार्मूला क्या आती है, उसकी फार्मूला ये कि 1 माइनस पी ए यूनियन बी, उसकी फार्मूला मतलब कि वहाँ पे लिखेंगे कि 1 माइनस ए यूनियन बी कितना मिला 0.95, तो 1 माइनस 0.95 तो answer मिलेगा 0.05, ये फोर्थ का answer. और फिफ्थ में जो पूछा हुआ है कि A dash union B dash, तो A dash union B dash, तो उसकी फार्मूला क्या आती है 1 माइनस पी ए इंटरसेक्शन बी, तो वो तो दी गई है वैल्यू, मतलब कि अब यहाँ पर कि P A dash union B dash अगर ढूंढें तो A dash union B dash उसकी फार्मूला में 1 माइनस पी ए इंटरसेक्शन बी, मतलब कि 1 माइनस ए इंटरसेक्शन बी कितना, तो ए इंटरसेक्शन बी 0.15, तो 1 माइनस 0.15 answer मिलेगा 0.85। तो ये मिल गए ना पांचों answer, बराबर, सब answer हमें मिल गए। कैसे मिले, तो उन फार्मूला से, ये सब फार्मूला से मिले हमें। समझ आई बात है? तो इसे ध्यान रखना बेटा कि अब ये फार्मूलाज भी याद रखना आगे के सम्स के लिए और ये मेथड भी। तो अब जैसे 17 किया ना, अब ऐसे ही उसके बाद 18 भी, इसे रफ करें, वो भी फार्मूला के थ्रू ही करना है, तो इसे रफ करके अब वो करें।
ओके, तो देखो कि अब क्वेश्चन नंबर 18 कि TEXTBOOK में देखो क्या लिखा हुआ है। उसमें लिखा हुआ है कि for two events A and B in a sample space of random experiment P A dash equal to two P B, P B dash equal to three P A intersection B equal to zero point six, ये पूरा लिखा हुआ है। P A dash equal to two P B dash equal to three P A intersection B equal to zero point six. तो इस पर से ढूंढना है find the PROBABILITY of difference event A difference B and B difference A. इसमें दो ही चीज़ें ढूंढनी है, A difference B and B difference A, ये दोनों फाइंड करने हैं। तो ये दोनों फाइंड करने हैं तो देखो ए डिफरेंस बी की फार्मूला क्या, उसकी फार्मूला है P A minus P A intersection B. तो पी ए और ए इंटरसेक्शन बी वो पहले पता होने चाहिए। यहाँ पी ए तो है ही नहीं, ए डैश दिया हुआ है, बराबर। और दूसरा जो B intersection B difference A ढूंढना है ना, तो उसमें भी P B minus P A intersection B ढूंढना है। तो उसके लिए भी पी बी भी यहाँ पर नहीं है, बी डैश है और ए इंटरसेक्शन बी, लेकिन इन तीनों की भी पर्टिकुलर वैल्यूज थोड़ी पता है, दी गई है कोई फिक्स वैल्यू नहीं दी गई है। तो पहले इन सबकी फिक्स वैल्यू ढूंढेंगे, फिर उस पर से ये डिफरेंस वैल्यू मिलेगी। और फिक्स वैल्यू कैसे ढूंढेंगे, तो ये ध्यान दो कि यहाँ पर है ना, ये सब इक्वल में दिए हुए हैं, सब इक्वल में दिए हुए हैं, मतलब पी ए डैश वो भी इक्वल टू 0.6 हुआ, ये टू पी बी डैश वो भी 0.6 हुआ, और three P A intersection B वो भी 0.6 हुआ। सही बात है ना, सभी इक्वल में दिए हुए हैं तो सबको इक्वल टू 0.6 लिख सकते हैं ना, मतलब ऐसे बता सकते हैं ना उसमें कि यहाँ पर पी ए डैश वो भी 0.6 हुआ, पी ए डैश उसको भी लिख सकते हैं। दूसरा, दूसरा ये कि टू पी बी डैश वो भी 0.6 हुआ, ठीक है, टू पी बी डैश वो भी 0.6 है, जिसमें से अगर पी बी डैश ढूंढना है तो 2 को डिवाइड में ले जा सकते हैं कि नहीं, मतलब इसमें ऐसे कह सकते हैं ना कि P B dash equal to 0.6 divide by 2, 2 divide में, तो answer मिल गया 0.3, पी बी डैश 0.3। एंड जो तीसरा है कि three P A intersection B वो भी इक्वल टू 0.6 होगा, ये इक्वल टू भी 0.6, तो इसमें भी अगर 3 डिवाइड में ले जाएं तो P A intersection B equal to 0.6 divide 3 कितना होगा 0.2।
बराबर ना, 0.2 ये मिला ना। देखो ये तीनों अलग अलग वैल्यू मिली, ए डैश, बी डैश और ए इंटरसेक्शन बी। लेकिन अभी भी, अभी भी अगर हमें ए डिफरेंस बी और बी डिफरेंस ए ढूंढना है तो उसमें पी ए और पी बी चाहिए, ए डैश बी डैश नहीं, नॉर्मल ए और बी चाहिए। तो वो कैसे ढूंढेंगे? तो वो यहाँ से पता कर सकते हो कि देखो अगर P A dash equal to one minus P A है तो पी ए इक्वल टू भी वन माइनस पी ए डैश होगा, बराबर ना। ये सीधा सा जो है वो लॉजिक है और PROBABILITY का रूल ही है ये कि P A equal to one minus P A dash होता है, क्योंकि ए और ए डैश हमने स्टार्टिंग में ही देखा था कि ए और ए डैश मतलब कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट, उसका टोटल हमेशा वन होता है, उसका टोटल हमेशा वन आता है। तो मतलब ए डैश ढूंढना हो तो भी वन में से उसको माइनस करो, और अगर पी ए ढूंढना हो तो भी वन में से उसको माइनस करो ए डैश को, बराबर। तो अगर पी ए ढूंढना है ना तो वन माइनस ए डैश, तो ए डैश कितना है 0.6, तो पी ए मिलेगा वन माइनस ज़ीरो पॉइंट सिक्स मतलब कितना 0.4। ऐसे ही अगर पी बी भी ढूंढना है ना, पी बी, तो पी बी ढूंढेंगे इससे बी डैश से कि one minus P B dash, बराबर ना, P B equal to one minus P B dash, मतलब कि उसमें one minus P B dash, B dash कितना है 0.3, तो one minus zero point three means 0.7। तो अब मिल गया आपको पी ए, पी बी और ए इंटरसेक्शन बी भी। तो अब ये दोनों डिफरेंस इवेंट ढूंढ सकते हैं ना, बराबर ना। अब ढूंढ सकते हैं कि अब आपको जो ढूंढना है ना पी ए डिफरेंस बी, तो ए डिफरेंस बी की फार्मूला आती है P A minus P A intersection B, बराबर। डिफरेंस की फार्मूला क्या कि P A minus P A intersection B, तो जिसमें पी ए, तो पी ए की वैल्यू 0.4 माइनस ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू मिली 0.2, तो 0.4 माइनस 0.2 तो 0.2, ये ए डिफरेंस बी। और ऐसे ही पी बी डिफरेंस ए, तो बी डिफरेंस ए की फार्मूला क्या, उसकी फार्मूला आती है P B minus P A intersection B, बराबर, P B minus P A intersection B, ठीक है। तो यहाँ पर पी बी, तो पी बी की वैल्यू 0.7 माइनस ए इंटरसेक्शन बी, तो ए इंटरसेक्शन बी की वैल्यू 0.2, बराबर। तो 0.7 माइनस 0.2 answer 0.5, ये answer.
बराबर आया समझ में? सिंपल था ना, ढूंढने ये दोनों ही थे, लेकिन इसके लिए जो मटेरियल चाहिए वो मटेरियल पहले हमने फाइंड किए। ध्यान आई बात, समझ आए सम्स ये? तो आज जैसे ये हमने सम्स किए ना फार्मूला वाइज, फिर से बोल रहा हूँ ये फार्मूलाज अच्छी तरह से लिख कर नोट करके याद करना, बराबर, तो ही याद होगी। तो आज जो ये फार्मूलाज हमने किए, अब इनके रिलेटेड दूसरे सम्स और आगे की मेथड्स वो अब हम लोग अगले वीडियोस में देखेंगे। Okay, thank you.